तो पहले वीडियो में अपने बात कर ली थी गर्भ अवक्रांति, मतलब गर्भ का गर्भाशय में उतरना, है ना। गर्भ गर्भ गर्भाशय में आ गया, है ना। अब गर्भाशय में आने के बाद में अब बोलेंगे उसको गर्भ। ओके, तो अब पढ़ेंगे अपन गर्भ के बारे में। तो गर्भ क्या होता है, है ना। तो अपन आचार्य चरक और आचार्य सुश्रुत दोनों के अनुसार अलग अलग देखेंगे कि चरक ने क्या बताया और सुश्रुत ने क्या बताया है, और दोनों के कोटेशन देखेंगे। जैसे शुद्ध शुक्र और शुद्ध आर्तव के लक्षण देखे थे ना, वैसे अपन यहाँ पे गर्भ देखेंगे। ओके, तो फर्स्ट बात करेंगे अकॉर्डिंग सुश्रुत के अनुसार। इंपॉर्टेंट है ना, क्वेश्चन भी ऐसे ही पूछते हैं कि आचार्य सुश्रुत के अनुसार गर्भ को परिभाषित कीजिए या आचार्य चरक के अनुसार गर्भ को परिभाषित कीजिए। ओके, और कोटेशन देखना, शुक्र शोणितम गर्भाशयस्थम आत्म प्रकृति विकार। ये क्या है? गर्भाशय स्तंभ, गर्भाशय के अंदर है ना, आत्म प्रकृति विकार, सॉरी समूर्छितम गर्भ इत्युच्यते, है ना। ये कोटेशन इंपॉर्टेंट है अकॉर्डिंग सुश्रुत के अनुसार। तो देखो शुक्र और शोणित, गर्भ किसको बोलेंगे? शुक्र प्लस शोणित प्लस गर्भाशय स्तंभ, स्तंभ मतलब गर्भ के अंदर, गर्भाशय के अंदर, सॉरी गर्भाशय के अंदर, तभी तो होगा, गर्भाशय के अंदर आने के बाद में तो गर्भ होगा ना। ये शुक्र शोणित आत्म यानी आत्मा, प्रकृति, प्रकृति और विकार यानी विकृति, ये पांच चीजें मिलेगी ना तो बनेगा गर्भ, और वो भी गर्भाशय के अंदर यानी यूट्रस। यूट्रस के अंदर शुक्र, शोणित, आत्मा, प्रकृति और विकृति ये मिलेगी ना तो गर्भ बनेगा। अब आपको पता है अष्ट प्रकृति होती है, षोडश विकृति होती है, मतलब चतुर्विष्टि हो गया है, है ना। ये हो गया अकॉर्डिंग सुश्रुत के अनुसार। नेक्स्ट देखेंगे अपन आचार्य चरक के अनुसार, है ना, ये भी इंपॉर्टेंट है भैया। शुक्र शोणित जीव संयोगे तु खलु कुक्षिगते गर्भ संख्या भवति भवति। ओके, मतलब शुक्र और शोणित और जीव, जीव मतलब आत्मा, संयोग तो खलु कुक्षिगते, खलु यानी खलु कुक्षिगते, कुक्षी मतलब, कुक्षी मतलब गर्भाशय है ना, तो इनका संयोग होगा गर्भाशय के अंदर। ओके, गर्भाशय के अंदर संयोग होगा ना, तो उसको बोलेंगे अपन गर्भ। तो चरक ने तो शुक्र शोणित आत्मा ही बताया है, जबकि सुश्रुत ने शुक्र शोणित आत्मा प्रकृति और विकृति ये और बताया है। ओके, और इनका संयोग होता है ना गर्भ के अंदर, गर्भाशय के अंदर, तो उसको बोलते हैं गर्भ, है ना। अब गर्भ और पंच महाभूत में क्या संबंध है, मतलब पंच महाभूत गर्भ पर किस प्रकार कार्य करते हैं, तो देखना इसका कोटेशन है ना वो भी इंपॉर्टेंट है। ओके, तो तम चेतना अवस्थितम, तम चेतना अवस्थितम, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कोटेशन, पूछते हैं क्वेश्चन है ना। वायुर्विभजति, वायुर्विभजति तेज एनम पचति, तेज एनम पचति, तेज एनम पचति, आपै कलेदयन्ति, कलेदयन्ति, और पृथ्वी सहति, पृथ्वी सहति, पृथ्वी सहति, सॉरी सहति, पृथ्वी सहति, आकाशम, आकाशम विवर्धयति, विवर्धयति मतलब बढ़ाना, है ना। तो इसका मीनिंग देखना, देखो तम चेतना अवस्थितम, तम यानी गर्भ, चेतना अवस्थितम यानी आ, चेतना यानी आत्मा, आत्मा से युक्त, वायु, वायु क्या करेगी, विभाजन का काम करेगी। तो गर्भ में विभाजन कौन करती है, वायु। तेजा एनम पचती, तेज यानी अग्नि, अग्नि क्या काम करेगी, पकाएगी, है ना, हार्ड बनाएगी उसको। तेजा एनम पचती, आप कलेदयंती, आप मतलब जल क्या करेगा, क्लीन, क्लीन मतलब गीला करेगा उसको, गीला रखेगा, है ना, एमनियोटिक फ्लूइड होता है ना वो। और आप कलेंदी पृथ्वी सहती, पृथ्वी क्या करेगी, पृथ्वी उसका संगठित करेगी, एक मतलब एक पिंड रूप में बनाएगी उसको, है ना। और आकाश विवर्धयति, आकाश, आकाश क्या करेगा, बढ़ाना, आकाश बढ़ाने का काम करेगा गर्भ को। ओके, तो वायु क्या करेगी, विभाजन करेगी, अग्नि क्या करेगी, पकाने का काम करेगी, और जल क्लीन करने का काम करेगा, पृथ्वी संगठित करेगी, आकाश बढ़ाने का काम करेगी, है ना। तो ये हो गया पंच महाभूत और गर्भ में संबंध। ओके, तो ये पढ़ लिया अपने गर्भ और उसमें पंच महाभूत किस प्रकार काम करते हैं। ओके, ये पढ़ने के बाद में नेक्स्ट आता है कि अब गर्भ बन गया है ना, अब गर्भ की, गर्भ का सेक्स डिटर्मिनेशन होगा कि वो मेल है या फीमेल है। ओके, तो अपने आयुर्वेद के अनुसार देखना सेक्स डिटर्मिनेशन किस प्रकार करते हैं अपन, है ना। मॉडर्न में तो आपको पता है एक्स एक्स और एक्स वाई इनमें क्रॉस होता है, है ना, लेकिन अकॉर्डिंग किसके अनुसार, आयुर्वेद के अनुसार देखना, अगर फर्स्ट है ना, पहला अगर शुक्र ज़्यादा है ना तो पुरुष बनेगा, मतलब मेल, आर्तव ज़्यादा है ना तो बनेगा फीमेल मतलब स्त्री, और दोनों बराबर है ना, समान, आर्तव भी समान है और शुक्र भी समान है, तो बनेगा नपुंसक, बोथ जेंडर। ओके, फर्स्ट तो ये हो गया। और सेकंड हो गया, अगर मैंने बोला था मैथुन करेंगे अपन ऋतुकाल में, रजस्राव काल, ऋतुकाल, रजस्राव काल, ऋतुकाल और ऋतु व्यतीत काल, तीन काल होते हैं। तो जो ये सेकंड काल होता है ना, जो बारह से सोलह दिन का होता है ऋतुकाल, इसमें मैथुन करेंगे ना तो ही गर्भधान होगा। ओके, तो इसमें अगर देखो ऋतुकाल में, ऋतुकाल में, ऋतुकाल में अगर सम दिनों में, सम, सम दिन में मैथुन करेंगे अपन, सम दिन में मैथुन करेंगे, जैसे छः आठ दस, तो पुत्र होगा मतलब मेल होगा। और अगर विषम दिन में मैथुन करेंगे ना अपन, विषम दिन में सेक्स करेंगे तो स्त्री मतलब पुत्री मतलब फीमेल होगी। ओके, सेकेंड ये हो गया। थर्ड इसका क्राइटेरिया है, ये अपने आयुर्वेद में बताया गया है ना। थर्ड है, अगर देखो राइट टेस्टिस, राइट टेस्टिस से स्पर्म आएगा और लेफ्ट ओवेरी ओवम आएगा तो मेल हो जाएगा वो, है ना। अब वैसे ही left test, left testis, testis से स्पर्म आएगा और राइट, राइट ओवेरी से ओवम आएगा, है ना, तो वो हो जाएगा फीमेल। थर्ड ये हो गया। थर्ड ये होने के बाद में एक फोर्थ है, है ना। फोर्थ ये है कि अपन को बताया कि जब स्पर्म का वेजाइना के अंदर इंटर होती है ना तो क्या होता है। तो देखो अपने आयुर्वेद में बताया गया है कि योनिपथ मतलब वेजाइना में है ना तीन नाड़ियाँ होती है, है ना, तीन नाड़ियां होती है। योनि मतलब वेजाइना में तीन नाड़ियां होती है। समीरणा, ये इंपॉर्टेंट है ना, गौरी कि अपन आयुर्वेद में सेक्स डिटर्मिनेशन कैसे करेंगे, और गौरी और चांद्रमासी। अब आपको बताया है वेजाइना में स्पर्म इंटर करेगा, तो अगर स्पर्म है ना समीरणा नाड़ी पे गिराना, उसका कांटेक्ट समीरणा नाड़ी से हुआ ना, तो गर्भ नहीं ठहरता, मतलब प्रेग्नेंट नहीं होते हैं ना। और अगर गौरी नाड़ी पे गिराना तो मेल बनेगा, मतलब पुरुष। अगर स्पर्म का कांटेक्ट इस नाड़ी के, इस नाड़ी में हुआ ना तो पुरुष, और अगर इस नाड़ी में हुआ ना चंद्रमासी में तो स्त्री, मतलब कन्या, मतलब पुत्री, मतलब फीमेल। ओके, ये हो गया अपना सेक्स डिटर्मिनेशन अकॉर्डिंग आयुर्वेद के अनुसार। ओके, ये होने के बाद में एक टॉपिक है कि अब यह गर्भ बन गया, तो अब अपने आयुर्वेद में बता रखा है कि गर्भ में सबसे पहले क्या बनेगा, पहले सिर बनेगा या हृदय बनेगा या नाभि बनेगा या पक्वाशय बनेगा, है ना। तो अलग-अलग आचार्य बना, अलग-अलग आचार्य ने बता रखा है। किसी ने बता रखा है कि सिर बनेगा, किसी ने हृदय बना रखा बनेगा, किसी ने बोला कि नाभि बनेगा, है ना। तो ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट है नहीं। ओके, तो ये मत पढ़ना चाहिए। तो नेक्स्ट टॉपिक अपन बात करेंगे कि अब गर्भ बन गया, अब गर्भ, गर्भ की वृद्धि होगी, मतलब पहले महीने में क्या होगा, दूसरे महीने में क्या होगा, तीसरे महीने में क्या होगा, है ना। तो उसको बोलते हैं अपन गर्भ की मासिक वृद्धि। Is very very important. महीने के अनुसार गर्भ की वृद्धि होगी, मासानु मासिक वृद्धि, कि पहले महीने में क्या होगा, दूसरे महीने में क्या होगा, ये अपन पढ़ेंगे सुश्रुत के अनुसार कि सुश्रुत ने क्या बताया गर्भ की मासिक वृद्धि में। ओके, तो मैं पहले बात करूं प्रथम मास में, देखो नौ महीने है ना, तो नौ के नौ कोटेशन इंपॉर्टेंट है ना, कोटेशन याद होना है तो कर लेना प्लीज। नौ के नौ कोटेशन इंपॉर्टेंट है कि पहले महीने में क्या होता है उसका कोटेशन, दूसरे महीने में क्या होता है उसका कोटेशन, है ना, ये इंपॉर्टेंट है। तो कुछ कोटेशन मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ। ओके, तो प्रथम मास में देखो, तत्र प्रथमे मासी कललम जायते, तत्र प्रथमे कललम, कलल मतलब है वो सेमी लिक्विड होगा, है ना, एकदम ऐसे गोल थक्के, कप के थक्के के समान होगा वो। तो प्रथम मास में है ना कलल अवस्था में होता है वो, प्रथम मास में गर्भ कलल अवस्था में, कलल अवस्था में मतलब कप के थक्के के समान, ऐसे ऐसे होगा, है ना, ऐसे सेमी लिक्विड फॉर्म में।
पहले मास में, है ना। ये क्वेश्चन आता है कि गर्भ की कलल अवस्था कौन से महीने में होती है, तो पहले महीने में। ओके, कलल अवस्था ये नाम याद रखना है, तत्तर प्रथमे मासी कललम जायते। दूसरे महीने में क्या होता है, दूसरे महीने में देखो लिंग का निर्धारण हो जाता है कि वो पुरुष बनेगा या स्त्री बनेगा या नपुंसक बनेगा। ओके, तो अगर देखो अब आपको पता है इसमें यह सेमी लिक्विड में है, है ना, पहले महीने में सेमी लिक्विड है मतलब कलल अवस्था में है। अब दूसरे महीने में क्या होगा, वो ठोस हो जाएगा, है ना, लिक्विड हो जाए, सॉरी वो सॉलिड हो जाएगा। इसमें सेमी लिक्विड था, इसमें सॉलिड हो जाएगा, मतलब पिंड आकार में हो जाएगा। पिंड आकार में होकर अगर वो पिंड आकार का हुआ, यदि उसका आकार पिंड के आकार का हुआ तो वो पुरुष हो जाएगा, मतलब इसमें लिंग का निर्धारण हो जाएगा, मैंने बोला है ना। और वो पेशी आकार, अगर पेशी का आकार का हुआ तो स्त्री, और अर्बुद आकार का हुआ, अर्बुद आकार तो वो नपुंसक, है ना। ये इंपॉर्टेंट है ये कि अपने आयुर्वेद में सुश्रुत ने लिंग का निर्धारण दूसरे महीने में बताया है, है ना, दूसरे महीने में बताया है कि वो पुरुष बनेगा या स्त्री बनेगा, कि अगर उस ठोस रूप में हो जाएगा दूसरे महीने में, ठोस होने के बाद में अगर उसका आकार पिंड आकार का होगा तो पुरुष, पेशी आकार का होगा तो स्त्री, और अर्बुद आकार का होगा तो नपुंसक हो जाएगा। ओके, ये दूसरा महीना हो गया। ये दूसरे महीने का है ना कोटेशन भी इंपॉर्टेंट है, अगर हो तो एक बार याद कर लेना तुम। ओके, तीसरे महीने में क्या होगा, तीसरे महीने में देखो पंचपिंडिका बनेगी, पंचपीड़िका, पंचपीड़िका ही बनेगी इसमें, पांच पीड़िका, पांच पीड़िका में क्या आएगा, दो हाथ, दो पैर और एक सिर, है ना, इसको बोलते हैं पंचपीड़िका। ये इंपॉर्टेंट है कि पंचपीड़िका कौन से महीने में बनती है, तीसरे महीने में। और पंचपीड़िका होती क्या है, दो हाथ, दो पैर और सिर, इसको बोलते हैं पंचपीड़िका। Okay, is very very important. पंचपीड़िका क्या होती है, क्वेश्चन आता है दो नंबर का कि पंचपीड़िका को समझाइए। तो दो तीसरे महीने में बनती है ये, दो हाथ दो पैर और सिर, इसको बोलते हैं पंचपीड़िका, यानी पांच पीड़िका हो गई। ओके, एक तो इसमें दूसरे महीने में, तीसरे महीने में पंचपीड़िका बनेगी, और अंग प्रत्यंग, अंग प्रत्यंग के विभाग सूक्ष्म होते हैं, मतलब अपनी जो ये है ना पंचपीड़िका वो बनेगी लेकिन स्पष्ट रूप से नहीं दिखेगी अपन को, है ना, अपन बाहर से पहचान नहीं कर सकते कि हाथ पैर सिर, है ना, इसीलिए सूक्ष्म बोला है, मतलब बहुत कम रूप में बनेगी, है ना, अब एकदम स्पष्ट नहीं बनेगी तीसरे महीने में। ओके, ये हो गया तीसरा महीना। चौथा महीने में क्या होगा कि संपूर्ण अंग प्रत्यंग पहले की अपेक्षा अधिक स्पष्ट हो जाते हैं, है ना। तीसरे महीने में क्या बने थे, एक तो पंचपिंडिका बनी थी और अंग प्रत्यंग सूक्ष्म विभाजित थे। इसमें चौथे महीने में अंग और प्रत्यंग एकदम स्पष्ट हो जाएंगे, है ना, अपन स्पष्ट हो जाएंगे और अपन पहचान कर सकते हैं कि यह हाथ है, यह पैर है, यह सिर है, है ना, एकदम स्पष्ट बन जाएंगे, है ना। देखो अपेक्षा अंग प्रत्यंग विभाग पहले की अपेक्षा मतलब तीसरे महीने की अपेक्षा अधिक स्पष्ट हो जाएंगे, है ना। और दूसरी बात इसमें है कि इसमें दो हृदय बन जाता है, दो हृदय मतलब इसमें गर्भ का हृदय बन जाता है, गर्भ का हृदय व्यक्त हो जाता है इसमें। तो ये क्वेश्चन पूछते हैं कि गर्भ का हृदय कौन से महीने में बनता है, तो चौथे महीने में, ओके। और चेतना धातु की अभिव्यक्ति भी हो जाती है, मतलब अपने aayuveda में बताया गया है कि उसमें चेतना यानी आत्मा धातु की भी अभिव्यक्ति हो जाती है, कि गर्भ में आत्मा भी आ जाती है चौथे महीने में, है ना। तो इस चौथे महीने में स्त्री को अपन क्या बोलेंगे, जो प्रेग्नेंट लेडी होती है ना, उसको बोलेंगे दो हृदय, दो हृदयनी, ओके, दो हृदयनी स्त्री बोलेंगे, क्योंकि आपको पता है कि इसमें गर्भ का हृदय विकसित हो जाता है, है ना। स्त्री को क्या बोलेंगे, दो हृदय है, क्योंकि इसमें गर्भ का हृदय बन जाता है एक तो, और एक माता का हृदय है, तो गर्भ का हृदय और माता का हृदय दो हृदय होते हैं, इसलिए इसको बोलते हैं दो हृदय नहीं, है ना। तो ये चौथा महीना है ना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि इसमें ही देखो गर्भ, गर्भ का हृदय बनता है, इसमें चेतना धातु की अभिव्यक्ति होती है और इसमें अंग प्रत्यंग है ना स्पष्ट होने लग जाते हैं, ओके। ये याद करना है, इंपॉर्टेंट है ना। चौथे महीने में क्या होता है, पहले महीने, पहले महीने में तो वो कलल हो जाएगा, सेमी लिक्विड, दूसरे महीने में वो ठोस होकर पिंड, पेशी और अर्बुद हो जाएगा, मतलब पिंड है तो पुरुष, पेशी है तो स्त्री और अर्बुद है तो नपु-, नपुंसक। और तीसरे महीने में पंचपिंडिका बन जाएंगी, मतलब हाथ पैर और सिर बन जाएंगे, लेकिन स्पष्ट अपन उनको अलग-अलग बता नहीं सकते कि ये हाथ है या पैर है, उसको बताएंगे अपन चौथे महीने में, स्पष्ट बता सकते हैं कि ये हाथ और पैर है। और चौथे महीने में आत्मा आ जाती है गर्भ में, और चौथे महीने में हृदय बन जाता है ना। और इसीलिए चौथे महीने में जो लेडी होती है ना, उसको बोलते हैं दो हृदयनी, है ना। तो ये इंपॉर्टेंट है कि कौन से महीने में दो हृदय बोलते हैं उसको, तो चौथे महीने में। और गर्भ का हृदय कब बनता है, चौथे महीने में, ओके। अब देखो दो हृदय का महत्व है, है ना। इसका महत्व है क्योंकि एक तो माता का हेट होता है और एक होता है गर्भ का हेट, दो हृदय हो गए। तो चौथे महीने में माता जो आहार विहार का मतलब जो आहार विहार उसको पसंद है ना वो अपन को देना चाहिए, है ना। उसमें अपन को उसको जो भी पसंद है ना वो देना चाहिए, क्योंकि जो माता आहार विहार की इच्छा करती है ना वो सेम वो के वो ही गर्भ करता है ना। गर्भ उस आहार और विहार की इच्छा करती है और गर्भ के गर्भ के थ्रू ही है ना बाद में माता को, है ना, गर्भ के थ्रू ही माता को फील होता है वो कि अपन को वो आहार और विहार करना चाहिए, है ना। तो अपन जो चौथे महीने में जो आहार और विहार स्त्री ले रही है ना वो रियल में गर्भ मांग कर रहा है, माता नहीं कर रही है ना। तो इसमें देखना कि दो हृदय का महत्व है, इसमें जो माता आहार और विहार की इच्छा करती है उसको देना चाहिए। अगर जो आहार और विहार माता इच्छा कर रही है उसको उस स्त्री को नहीं देंगे तो जो गर्भ है ना उसमें विकृति हो जाएगी, है ना। तो गर्भ में क्या विकृति हो जाएगी? कुबड़े, मतलब गर्भ कुबड़े हो सकते हैं, लंगड़े हो सकते हैं, है ना, और नेत्र विकृत हो सकता है, है ना। ये मतलब ये उसमें विकृति हो जाएगी, इतना सा याद रख लेना तुम। अगर दो हृदय की अवमानना करेंगे ना अपन तो गर्भ में विकृति हो जाएगी, ओके, ये याद कर लेना। ये चौथे, ये दो हृदय का महत्व आ गया। दो हृदय चौथे महीने में बनता है, मतलब जो आहार और विहार माता इच्छा करती है वो अपन को देना चाहिए, नहीं देंगे तो गर्भ में विकृति हो जाएंगी, कुबज, लंगड़ा, नेत्र विकृति ये हो जाएंगी, ओके। अब बात करती है पांचवा महीना में। पांचवें महीने में मन बनेगा, मन का निर्माण होगा, है ना। जबकि चौथे महीने में आत्मा बन रही थी चेतना, पांचवें में मन, और छठे मास में बनेगा बुद्धि, ओके। छठे महीने में क्या बनेगी? बुद्धि। छठे मास में बुद्धि का निर्माण हो जाएगा। और सातवें मास में क्या हो जाएगा? सातवें मास भी इंपॉर्टेंट है। सप्तमे सर्वांग प्रत्यंग विभाग प्रव्यक्तर, ये नाम याद रखना है तुमको, परिव्यक्तर, है ना। तो संपूर्ण अंगों एंड प्रत्यंगों का विभाग अधिक स्पष्ट हो जाता है। ये इंपॉर्टेंट है ना कि सातवें महीने में पूरा एकदम गर्भ को अपन बता सकते हैं कि यह हाथ है, यह पैर है, यह सिर है, यह मतलब ये बीच की बॉडी है ना। तो एकदम देखो तीसरे महीने में अधिक स्पष्ट नहीं होता है अंग प्रत्यंग, चौथे महीने में स्पष्ट हो जाता है और सातवें महीने में एकदम सौ परसेंट हो जाता है कि हाँ ये गर्भ है, ये लेडी है, यानी मेल है या फीमेल है, ओके। सातवें महीने में अंग प्रत्यंग का और अधिक स्पष्ट हो जाता है, मतलब एकदम क्लियर हो जाता है, है ना। अब आठवें मास में क्या होगा?
आठवें मास में, आठवें मास में ओज अस्थिर रहता है। ओज अस्थिर, ओज अस्थिर का मतलब है कि ओज मतलब इम्यूनिटी पावर है ना, मतलब बल बोल सकते हैं अपन, बॉडी का बल, इम्यूनिटी पावर है ना। ओज अस्थिर का मतलब होता है कि ओज कभी तो गर्भ से माता में और माता से गर्भ में ऐसे आता जाता रहता है कि कभी तो माता से गर्भ में और गर्भ से माता में, है ना। तो ओज अस्थिर रहता है। तो इस मास में है ना, इस मास में, इस मास में मतलब अगर जन्म हुआ ना, जन्म होने पर गर्भ जीवित नहीं रहता, है ना। अगर इस मास में है ना गर्भ का जन्म हुआ ना तो वो जीवित नहीं रहता। क्यों? क्योंकि इसमें ओज अस्थिर रहता है, मतलब इम्यूनिटी पावर कभी गर्भ से माता में, माता से गर्भ में आएगी। अब जब इम्यूनिटी यानी ओज गर्भ से माता में आ गया है ना, तो अब गर्भ में ओज नहीं है, अब गर्भ का जन्म हो गया ना तो वो ओज रहित होगा। ओज रहित मतलब उसमें उसमें इम्यूनिटी पावर नहीं होगी, इसलिए एकदम वीक होगा और उसकी डेथ हो जाएगी, है ना। तो आठवें महीने में बच्चा जीवित नहीं रहता क्योंकि ओज अस्थिर रहता है, कभी माता से गर्भ में, गर्भ से माता में। अब अगर ओज माता से गर्भ में गया और इस टाइम जन्म हो गया तो ओज तो गर्भ में है, माता में नहीं है, तो माता जीवित नहीं रहेगी फिर, है ना। इसलिए बोल रखा है कि इसमें जन्म नहीं होता। नौवें मास में क्या होगा? अब नौवा, दसवा, ग्यारह और बारह, है ना, इनमें गर्भ का प्रसव होता है, इनमें गर्भ का स्वाभाविक प्रसव होता है ना, जन्म होता है गर्भ का। अगर इसके बाद होगा ना तो वो डेंजरस है, है ना। तो यह हो गया गर्भ की मासिक मासानु मासानु गर्भ की मासिक मासानुक वृद्धि। Okay, is very very important, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, है ना, याद रखना है। पहले पहले मास में कलल होगा, दूसरे दूसरे मास में लिंग का निदान हो जाएगा, तीसरे मास में अंग प्रत्यंग स्पष्ट नहीं होंगे, चौथे मास में स्पष्ट हो जाएंगे और दो हृदय भी बनेगी और चेतना भी बनेगी। पांचवें मास में मन बनेगा, छठे मास में बुद्धि, सातवें मास में क्या होगा, अंग प्रत्यंग और स्पष्ट हो जाएंगे। तो अंग प्रत्यंग स्पष्ट होने का काम तीन महीने में हो रहा है, तीसरे महीने में, चौथे महीने में और सातवें महीने में। ओके, और आठवें महीने में ओज स्थिर रहता है ना, यह भी इंपॉर्टेंट है, पूछते हैं क्वेश्चन कि कौन से महीने में ओज स्थिर रहता है, तो आठवें महीने में। ओके, ये हो गई गर्भ की मासिक वृद्धि, मतलब अब सैंतीस से चालीस वीक हो गए है ना। अब इसके बाद गर्भ का जन्म होगा, प्रसव होगा, है ना, प्रसव हो गया। तो अब देखेंगे अपन नेक्स्ट वीडियो में कि गर्भ के अंगों की उत्पत्ति कैसे होती है और अपरा अपरा का निर्माण कैसे होता है। ओके।